Assalamu alaikum students, इस वीडियो में हम chapter 15 vector field के exercise set 15.2 के questions 1 से 6 करेंगे, ठीक है, question 1 में आप से कहा गया है, दो parts दियें, A और B, जिसमें आपने by inspection find out करना है, इनकी line integration, ठीक है, या line integral, तो सबसे पहले है, कि line integral of ds, अब by inspection, अगर हम वैसे देखें इसको, तो यह point जो है, वो 00 है, और यहाँ पर हमारे पास point का 0,1 है, तो यह एक, जो line है, यहाँ से लेकर यहाँ तक, that is the length of this line segment, और इसकी line integration की भी यही value आ रही है, ठीक है, यही value होगी, क्योंकि जो line है, यह इसी line segment की value आपका क्या होगा, line integral होगा, इसको अगर आपने calculate करना है, so how do you calculate is, हमने पिछली वीडियो में कहा था, कि हमारे पास जो factor value function है, वो इस तरह का होता है, जिसमें r0 आपका starting point होता है, और r1 जो है, आपका end point होता है, तो हमने values पुट कर दी, starting point के और end point की, ठीक है, इसको simplify किया, और values corresponding entries को add कर दिया, हमने पास यह form बने के, that means कि यह हमारे पास x की value है, यह हमारे पास y की value है, पि जो हमारे पास ds होता है, वो हता है, dx by dt का square, और dy by dt का square, इसका derivative 0 आएगा, इसका derivative 1 आएगा, 0 square, 1 square का square root लेने तो 1 आजाएगा, that means हमारे पास ds की आ रहा है, और ds is 1, ठीक है, अब इस form मूले में, इसको अगर हम change करें, transform कर दें, t from time जो है, वो 0 से 1, ds हमारे पास equal होता है, square root यह वाली चीज, into dt, यह ds बन जाएगा, 1 dt, अब इसकी integration करेंगे, तो that will give us t, from 0 to 1, और इसमें limiting value पुट कर देंगे, 1 minus 0, that gives us 1, चुंकि बाइंस्पेक्शन का आग गया था, आज वैसे भी अगर इस line को देखेंगे, यह line segment जो है, that is the value of the line integral, part b में sin x y दिया हुआ है, अब अगर आप देखें, sin x y, यहाँ पर x आपके पास क्या है, 0x is not changing, तो sin x y की value क्या होगी, 0, तो चुंकि इस path के along, sin x y की value क्या है, 0 है, इसलिए उसकी integration की value भी क्या होगी, 0 होगी, इसी तरह, next question में अगें, same चीज है, almost, तो पहला वारा तो अगें वही, length of the line segment है, लेकि इसमें line segment जाओ वो change हो गया, x is the same, और, sorry, x is this, 0, 2, and y goes to 0, 4, यह line segment है, इसकी length कितनी है, y is 2, then y is 3, and then y is 4, तो यह total length कितनी है, 2 है, इसलिए इसका answer, 2 है, आप यह उपर आले formula से भी इसको calculate कर सकते हैं, part b में, चुंकि x is constant, x मूव नहीं कर रहा, x is 0, यहां पर भी और यहां पर भी, ठीक है, दोनों points में x 0 है, it's constant, इसलिए, इसका dx क्या होगा, derivative, वो भी 0 होगा, so that's why, the whole thing, sine integral is 0, question 3 और 4 में आप को का गया है, f dot dr से आपने करना है, ठीक है, जो भी आपको field given है, यह आपको field given है, ठीक है, और, f की value भी given है, i plus j, ठीक है, इसको हम लिख सकते है, 1,1 भी लिख सकते है, ठीक है, तो, क्या calculate करना है, figure में दिया हूँ है, the force field यह है, ठीक है, और, show in figure that, हमने evaluate करना इस चीज़ को, ठीक है, ठीक है, तो, f dot dr, उसके लिए हमारे पास, इसको हमने check करना है, ठीक है, according to this, f and r are parallel, ठीक है, तो, from these, जो vector value function है, और जो vector field है, वो क्या है, parallel है, ठीक है, f dot dr, तो मतलब है कि, इनके दर्मयान, जो angle क्या होगा, फ dot dr is equals to f dot dr, cos theta, तो angle is zero, when angle is zero, cos zero is one, तो इसले ये, f dot dr is, equals to this, and f is constant, ठीक है, अच्छा, यह हमें कैसे पतला कि, यह दोनों parallel है, यह हमेरे पास, r की direction गिवन है, f की direction अगर आप देखें न, i plus j, that means 1, फिर्मा 1, तो अगर यहां पर x b 1 है, y b 1 है, तो कौन सा point बनता है, अगर x b 2 है, तो y b 2 होगा, ठीक है, तो यह red वाली line है, एक्टर field को शोका रही है, ठीक है, अब f dot d r, तो हम लख सकते हैं, like this, reason क्या है, कि f is constant, तो f dot d r, अगर हम इसका, differential है, तो हम इस तरह लख सकते हैं, कि f is a constant, constant क्या होता है, हम बाइर निकाल देते हैं, अब इसकी जगह पे, f dot r है, इसका आप, यह value replace कर दे, ठीक है, f हमारे पास already है, 1, 1, f का magnitude के आगा, 1 का square, plus 1 का square, square root, that becomes square root 2, वो बाइर निकाल आया, ठीक है, r, अब चूंकि, r भी हमारे पास, किसकी equal है, 1 and 1, उसकी reason कहें, कि f and r are parallel, so, यह भी आगया, इसका भी हम magnitude लेंगे, तो भी, यही बन जाएगा, ठीक है, और हमने चूंकि, integrate करना है, from, minus 4, to 4, तो हम t की value पड़का देंगे, तो यह आपके पास, x b, t है, y b, t है, दोनों सेम है, ठीक है, t and t, 1 and 1, जब x1 है, y1 है, जब x2 है, y2 है, जब x3 है, y3 है, जब x4 है, y4 है, that means this, that means कि, x joh hai, t joh hai, minus 4 से लेकर, 4 तक है, तो आप यहां पर substitute कर दें, minus 4 to 4, यह बन जाएगा, 2 and 2 becomes, square root 2, 2 times multiply करें, तो 2 है जाएगा, और, t from minus 4 to 4, so 2 times 4 minus, into minus 4 is 8, 8 times 2 is, 16, 4 में भी सेम ही चीज है, एकिते फृक्हाइगा, तक है तो अब आप चाहाँ कि पास ओशफेर फेरी, that is, sorry, this is the vector field, and this is your r, they are perpendicular to each other, F dot R is F R cos 90 and cos 90 is 0, so the integration is 0. Use 30, this is in the book which is this one and I will not explain why the line integral in part A of example 8 can be found by multiplying the length of the line segment by minus 1. So that means that we show that we have length of the line segment by minus 1 to multiply and we show that we have this answer. That's why we transform it in terms of tangent. So we have tangent, tangent vector and we have formula R prime divided by R prime magnitude. R has a question for example. Here we have this one and this one is derivative. So we have magnitude. That means that if we put these values, R prime Q which is this one, R prime magnitude Q which is this one. We have T here, tangent vector J, which is this one. We have T here, tangent vector J, which is J. We have 0, 1. So F dot T, which is this one. F dot J, which is this one. F, according to the problem function, F is equal to cos X I plus sin X J. This is F value. So F is equal to cos X I plus sin X J. So and then before we put this one, F minus X. So the idea банan'd has no 1. By this process, minus 5 by 2 है ठीक है? तो sin x जह है वो किसकी equal है? minus 1 कि जब इसके इसकी जगे भे हम 5 by 2 लिखाते है minus 5 by 2, answer आता है minus 1 तो इससलिह कि जगा हमLY रूपट कर देंते हमारे पास minus 1 आ गया वो हम इस formula में substitute कर देते है minus 1 बाइर निकाल देते है के प्रूव हो गया कि this is the minus one times length of the line segment which is this one.